नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
सीएम हेमंत ने 60 मोबाइल वैक्सीनेशन वैन को किया रवाना। कोरोना संक्रमण की चेन को तोड़ने के लिए लगातार राज्य सरकार गंभीर है। बता दें, राज्य में अब तक एक पॉइंट सात जीरो करोड़ लोगों को कोरोना का टीका लग चुका है। राज्य में टीकाकरण अभियान में तेजी और लाने के उद्देश्य से सीएम hemant soren ने 60 मोबाइल वैक्सीनेशन वैन को विभिन्न जिलों के लिए रवाना किया है। बता दें, ये सभी वैन टीका एक्सप्रेस के रूप में टीकाकरण अभियान को जन जन तक पहुंचाने का काम करेंगे। इस मौके पर सीएम hemant soren ने कहा कि कोरोना संक्रमण से आने वाली संभावित चुनौती से निपटने के लिए राज्य सरकार पूरी तरह से तैयार है। बंगाल की खाड़ी में आए तूफान गुलाब का असर झारखंड में 29 सितंबर से दिखने लगेगा। बता दें, मौसम केंद्र ने अपने पूर्वानुमान में बताया है कि बुधवार को झारखंड के दक्षिण तथा मध्य भाग में कहीं-कहीं भारी बारिश हो सकती है। वहीं 30 सितंबर को झारखंड के पश्चिमी भाग व मध्य भाग में कहीं-कहीं भारी बारिश हो सकती है। वहीं 1 अक्टूबर से गुलाब का असर धीरे-धीरे कम हो जाएगा। झारखंड के सरकारी स्कूलों में बच्चों को नहीं मिलेगा पका हुआ भोजन। छठी से आठवीं कक्षा तक के लिए स्कूलों के खोलने के बावजूद झारखंड में बच्चों को मिड डे मील योजना के तहत पका हुआ मध्याह्न भोजन नहीं दिया जाएगा। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने अगले आदेश तक के लिए मिड डे मील देने पर रोक लगा दी है। बता दें, कोरोना संक्रमण से बचाव को लेकर यह निर्णय लिया गया है। विभाग के सचिव राजेश शर्मा ने मंगलवार को इस संबंध में सभी उपायुक्तों, क्षेत्रीय शिक्षा संयुक्त निदेशकों, जिला शिक्षा पदाधिकारियों तथा जिला शिक्षा अधीक्षकों को आदेश जारी कर दिया है। यह आदेश सभी सरकारी तथा गैर सरकारी सहायता प्राप्त स्कूल पर लागू होगा। सहायक पुलिसकर्मियों का दूसरे दिन भी जारी रहा धरना प्रदर्शन। झारखंड के 12 नक्सल जिलों में संविदा पर बहाल सहायक पुलिसकर्मियों का आंदोलन जारी है। बता दें, मोराबादी मैदान में सहायक पुलिसकर्मी दूसरे दिन मंगलवार को भी धरना पर बैठे रहे। इस दौरान पुलिसकर्मियों के नए नए तरीके से सरकार के खिलाफ प्रदर्शन किया। सुबह में सबसे पहले परेड किया, इसके बाद सरकार के खिलाफ नारेबाजी की। कहा, जब तक सरकार हक नहीं देगी तब तक वे आंदोलन करते रहेंगे। गौरतलब हो कि राज्य भर के संविदा पर बहाल सहायक पुलिसकर्मी सोमवार से मोराबादी मैदान में अनिश्चितकालीन धरना पर बैठे हुए हैं। वे पुलिस कर्मियों को नियमितीकरण और वेतनमान में बढ़ोतरी करने की मांग कर रहे हैं। पारा शिक्षक अस्थायीकरण में 50 करोड़ का बोझ। झारखंड के पारा शिक्षकों के वेतनमान अस्थायीकरण और सेवा शर्त नियमावली का प्रस्ताव शिक्षा विभाग ने मंत्री जगरनाथ महतो को सौंप दिया है। शिक्षा मंत्री प्रस्ताव का अध्ययन कर रहे हैं। अध्ययन के बाद वे इसी सप्ताह पारा शिक्षकों के संगठन को प्रस्ताव का प्रारूप देंगे। पारा शिक्षक प्रस्ताव को अच्छी तरह से देखेंगे, जिससे पता चल सके कि इसमें बिहार के नियोजित शिक्षकों के समान व्यवस्था की गई है या नहीं।
बता दें, प्रारूप के अनुसार राज्य के पैंसठ हज़ार पारा शिक्षकों को बावन सौ से बीस हज़ार दो सौ का वेतनमान, वहीं दो हज़ार से चौबीस सौ का ग्रेड पे और राज्य कर्मियों की तरह महंगाई भत्ता मिलेगा। यह राशि सातवें वेतनमान के प्रावधानों के अनुरूप दी जाएगी। इससे पारा शिक्षकों को हर माह मिल राशि नौ हज़ार तक का इजाफा होगा। इससे हर माह राज्य सरकार पर बावन करोड़ रुपए का बोझ बढ़ने की संभावना है। कंटाटोली फ्लाईओवर का बजट 224 करोड़। झारखंड सीएम hemant soren की अध्यक्षता में मंगलवार को कैबिनेट की बैठक में सत्रह प्रस्ताव पर मुहर लगाई गई। इसमें रांची के कंटाटोली फ्लाईओवर निर्माण के लिए 224 करोड़ रुपए की स्वीकृति दी गई है। वहीं रांची के कांके स्थित सुकुरहुट्टू में 113 करोड़ की लागत से ट्रांसपोर्ट नगर बनाने पर भी स्वीकृति दी गई है। बता दें, कांकाटोली फ्लाईओवर निर्माण की लागत बढ़ाकर 224 करोड़ रुपए हो गई। शुरुआत में यह 40 करोड़ की डीपीआर बनी थी। कैबिनेट की अन्य स्वीकृति। परिवहन निदेशालय के अंतर्गत मोटर निरीक्षक के 25 पदों की स्वीकृति झारखंड कैबिनेट में मिली है। देवघर के दुम्मा में आवासीय कॉलोनी बनाने के लिए झारखंड राज्य आवास बोर्ड को अंठावन एकड़ जमीन उपलब्ध कराई जाएगी। सरायकेला खरसावां के चांडिला अनुमंडल में अनुमंडलीय न्यायालय के गठन की स्वीकृति दी गई है। खूंटी के जुरदाग में जवाहर नवोदय विद्यालय की स्थापना के लिए दो पॉइंट तीन चार एकड़ भूमि उपलब्ध कराने की स्वीकृति। लातेहार में पुलिस नक्सली मुठभेड़ में सहायक कमांडेंट शहीद, एक नक्सली हुआ ढेर। उग्रवादी संगठन जेजेएमपी और झारखंड जगुआर के बीच मंगलवार के दोपहर करीब तीन बजे मुठभेड़ हुई। इस मुठभेड़ में झारखंड जगुआर के सहायक कमांडेंट राजेश कुमार शहीद हो गए, वहीं एक नक्सली की मौत हो गई है। बता दें, सहायक कमांडेंट श्री कुमार के दाहिने सीने एवं जांघ में गोली लगी थी। उन्हें घायल अवस्था में लातेहार से हेलीकॉप्टर से रांची भेजा गया था, लेकिन मेडिका हॉस्पिटल में इलाज के दौरान वो शहीद हो गए। घटना सदर थाना क्षेत्र के नारायणपुर सलैया गांव के जगड़ा पहाड़ की है। अंतर्राष्ट्रीय स्केटिंग रिंग को लेकर सीएम हेमंत को रोलर स्केटिंग ने दिया आश्वासन। झारखंड की राजधानी रांची के मोराबादी में जल्द अंतर्राष्ट्रीय स्केटिंग रिंग का निर्माण कार्य पूरा कर लिया जाएगा। मुख्यमंत्री hemant soren को roller skating association of Jharkhand के प्रतिनिधिमंडल ने झारखंड मंत्रालय में मंगलवार को मुलाकात के दौरान आश्वस्त किया। बता दें, रांची के मोराबादी में अंतर्राष्ट्रीय स्केटिंग रिंग के निर्माण कार्य का शिलान्यास को लेकर राज्य सरकार की ओर से मिले सहयोग के लिए प्रतिनिधिमंडल ने मुख्यमंत्री के प्रति आभार प्रकट किया। झारखंड में ग्यारह नए केस मिले हैं, जो रांची से छः, पूर्वी सिंहभूम से चार और देवघर से एक शामिल हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या छिहत्तर है। भारत में इक्कीस हज़ार आठ सौ छियानवे नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या दो लाख पचहत्तर हज़ार छः सौ इक्यासी है।
पीएम मोदी ने कृषि जगत को दी सौगात, झारखंड के भी विकसित हैं फसलों की कई किस्में। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मंगलवार को देश के कृषि जगत को बड़ी सौगात दी है। उन्होंने 35 नई फसलों की वैरायटी देश को समर्पित की। बता दें, झारखंड की राजधानी रांची के कांके स्थित बिरसा कृषि विश्वविद्यालय के वैज्ञानिकों ने भी धान, गेहूं, तीसी, सोयाबीन समेत कई फसलों की नई वैरायटी विकसित की है, जिसका लाभ किसानों द्वारा उठाया जा रहा है। बता दें, धान की विकसित किस्में में बिरसा धान 101, 102, 103, 104, 105, 106, बिरसा धान 202, बिरसा विकास 203 है। वहीं गेहूं की विकसित किस्में में बिरसा गेहूं एक, बिरसा गेहूं दो, बिरसा गेहूं तीन है। झारखंड में महिलाओं की भागीदारी मनरेगा में 50 प्रतिशत से भी कम। मनरेगा के कार्यों में महिलाओं की भागीदारी 50 प्रतिशत से भी कम है। बता दें, राज्य में औसत चौवालीस पॉइंट तीन प्रतिशत ही भागीदारी हो चुकी है। सबसे खराब स्थिति देवघर और गोड्डा जिले के है। बता दें, दोनों जिले में 40 प्रतिशत से भी कम महिलाओं की भागीदारी है। वहीं ग्यारह जिले सिमडेगा, दुमका, खूंटी, धनबाद, पलामू, पाकुड़, जामताड़ा, गुमला, बोकारो, गोड्डा और देवघर में औसत से भी कम महिलाएं काम कर रही है। वहीं कोडरमा की स्थिति अन्य जिलों से बेहतर है। झारखंड के तीन जनजातियां आदिवासी में होगी शामिल। आदिवासी की सूची में कुछ जातियों को शामिल करने पर ट्राइबल एडवाइजरी काउंसिल में सहमति बनी है। बता दें, भूईहर मुंडा, कपाट मुंडा, चिक बड़ाइक, लोहरा जाति को लेकर प्रस्ताव तैयार किया जाएगा। विधायक बंधु तिर्की ने टीएसी की बैठक में यह मामला उठाया। इसमें दूसरे सदस्यों की भी सहमति थी कि कुछ जातियां आदिवासी की सूची से छूट गई है। इनकी धार्मिक, सामाजिक व सांस्कृतिक मान्यता आदिवासियों से जुड़ी है। बैठक में कहा गया कि इन जातियों को आदिवासी सूची में शामिल करने के लिए जल्द से जल्द अनुशंसा जाए। रांची स्मार्ट सिटी परिसर में 900 करोड़ की लागत से बनेगा नया सचिवालय भवन। राजधानी के स्मार्ट सिटी परिसर में झारखंड सरकार के नए सचिवालय भवन के निर्माण पर करीब 900 करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। स्मार्ट सिटी में पूर्व प्रस्तावित कन्वेंशन सेंटर का इस्तेमाल सचिवालय के रूप में करने का निर्णय पहले ही लिया जा चुका है। इससे समाहित करते हुए लगभग 9 एकड़ भूमि पर 10 लाख वर्ग फीट में नया सचिवालय भवन बनाया जाएगा। योजना को प्राधिकृत समिति की मंजूरी मिल चुकी है और अब इसे कैबिनेट के समक्ष पेश करने की तैयारी की जा रही है। झारखंड के 15 लाख परिवार को मिला नया राशन कार्ड। मंत्री झारखंड खाद्य सार्वजनिक वितरण एवं उपभोक्ता मामले के मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने कहा कि राज्य में कोई भूखा नहीं रहेगा। हमने 15 लाख नए परिवारों को राशन कार्ड दिया। अब सचिव से विचार विमर्श के बाद अन्य 5 से 10 लाख नए लोगों को राशन कार्ड से जोड़ने जाने पर सहमति बनी है।
बता दें, समाज कल्याण विभाग द्वारा नगर भवन में आयोजित राष्ट्रीय पोषण माह अंतर्गत मंगलवार को सप्लीमेंट कार्यक्रम का शुभारंभ मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव द्वारा किया गया। उद्घाटन के मौके पर सैम व मैम बच्चों के बारह माताओं को डीवीसी कमांड एरिया से अलग होगा चतरा, हजारीबाग, कोडरमा। बिजली के क्षेत्र में आत्मनिर्भरता की दिशा में राज्य ने तेजी से कदम आगे बढ़ा दिया है। बता दें, दामोदर घाटी निगम पर निर्भरता खत्म करना भी इसी प्रक्रिया का अहम हिस्सा है। एक अक्टूबर से डीवीसी के कमांड एरिया के तहत आने वाले तीन जिले चतरा, हजारीबाग और कोडरमा अलग हो जाएंगे। यहाँ चतरा के इटखोरी ट्रांसमीटर लाइन से बिजली की आपूर्ति झारखंड बिजली वितरण निगम करेगा। बता दें, मुख्यमंत्री hemant soren Itkhori KV grid 220 KV Chatra transmitter line का उद्घाटन एक अक्टूबर को करेंगे। पंद्रह हजार करोड़ के एनटीपीसी प्रोजेक्ट पर जल्द खुशखबरी। एनटीपीसी लिमिटेड की राज्य में पंद्रह हजार करोड़ रुपए की लागत से north Karpura super thermal power project के निर्माण में हो रही बाधा को दूर करने के लिए हजारीबाग के डीआईजी व एसपी को पुलिस मुख्यालय ने निर्देश दिया है। दरअसल विद्युत मंत्रालय से सचिव आलोक कुमार ने राज्य सरकार को इस बारे में पत्र भेजकर अड़चने दूर करने को कहा था। बता दें, इस पत्र में बताया गया था कि north Karpura super thermal power project के लिए अधिग्रहित भूमि का मुआवजा पूर्व में दिया जा चुका है, लेकिन अतिरिक्त मुआवजा की मांग को लेकर कुछ लोगों ने विस्थापित विकास संघर्ष समिति के बैनर तले काम बाधित कर दिया है। उन लोगों के काम रोको अभियान चला रखा है। एनटीपीसी के कर्मियों को उक्त प्रोजेक्ट के भीतर जाने से रोक रहे हैं। झारखंड पंचायत चुनाव चिन्ह जारी। झारखंड निर्वाचन आयोग ने त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव की तैयारियां तेज कर दी है। इस कड़ी में आयोग ने चुनाव चिन्ह आवंटन आदेश जारी कर दिए हैं। इसके तहत प्रत्येक पदों के लिए स्वतंत्र चुनाव चिन्ह तय किए गए हैं। बता दें, ये चिन्ह ऐसे हैं जो भारत निर्वाचन आयोग द्वारा किसी निबंधित या मान्यता प्राप्त राष्ट्रीय या राज्य दल को आवंटित नहीं है। बता दें, ग्राम पंचायत के मुखिया पद के निर्वाचन के लिए चुनाव चिन्ह सेव, शतरंज बोर्ड, गुब्बारा, कोट, बल्लेबाज, कंप्यूटर, बेस्ट, दूरबीन, कटिंग प्लायर आदि हैं। Dheeraj Taneja Jharkhand chamber of commerce के नए अध्यक्ष। Dheeraj Taneja Jharkhand chamber of commerce के नए अध्यक्ष चुने गए हैं। बता दें, देर शाम जारी परिणाम में उन्हें अध्यक्ष घोषित किया गया। तीन दिनों तक चले मतदान के बाद वोटों की गिनती हुई। चुनाव परिणाम जारी होने के बाद विजयी पक्ष ने ढोल नगाड़ों के साथ जीत का जश्न मनाया। चुने गए सभी सदस्यों का फूल मालाओं के साथ स्वागत किया गया। रिजल्ट को लेकर चैम्बर चुनाव लड़ रहे सभी प्रत्याशी मतों की गिनती पर ताक लगाए रहे।
झारखंड ने खनिज की खरीद बिक्री के लिए बनाई अपनी कंपनी। विभिन्न प्रकार के खनिजों के लिए अब झारखंड सरकार केंद्र पर आश्रित नहीं रहेगी। राज्य सरकार का मानना है कि केंद्र के माध्यम से आवंटित ब्लॉक से अच्छा कोयला नहीं मिल पा रहा है। ऐसे में राज्य सरकार अपने प्रतिष्ठान कंपनी के माध्यम से नीलामी में भाग लेकर कोयला ब्लॉक प्राप्त करेगी और राज्य में काम कर रही कंपनियों को बेहतर कोयला उपलब्ध कराएगी। इसके लिए खनन विभाग ने झारखंड अन्वेषण एवं खनन निगम लिमिटेड के गठन का निर्णय लिया है। इसे राज्य कैबिनेट ने स्वीकृति भी प्रदान कर दी है। आदिवासी की जमीनों की कराई जाएगी वापसी। जनजातीय परामर्शदात्री समिति की बैठक में यह फैसला लिया गया है कि आदिवासियों के कब्जे वाली जमीन की जांच होगी। झारखंड में बड़ी संख्या में आदिवासी जमीन पर गैर आदिवासियों के कब्जे की शिकायत है। सरकारी दस्तावेज में राज्य में इक्कीस हज़ार से अधिक परिवारों की इक्कीस हज़ार एक सौ तिहत्तर एकड़ जमीन गैर आदिवासियों के नाम है। इसके अलावा अवैध कब्जा अलग है। बता दें, नए सिरे से राज्य सरकार ने निर्देश जारी किया है कि गैर आदिवासियों द्वारा आदिवासियों की जमीन कब्जा से संबंधित प्रतिवेदन सभी जिला उपायुक्त दे। रेमडेसिविर कालाबाजारी में जमानत। रेमडेसिविर दवा की कालाबाजारी मामले में मुख्य आरोपी राजीव कुमार सिंह को बड़ी राहत मिली है। मंगलवार को झारखंड हाई कोर्ट ने राजीव कुमार को जमानत दे दी है। बता दें, जस्टिस आर मुखोपाध्याय की अदालत ने दस दस हजार रुपये के निजी मुचलके पर राजीव को रिहा करने का आदेश दिया है। अदालत ने राजीव सिंह की कस्टडी को देखते हुए जमानत की सुविधा प्रदान की है। चतरा में छह ट्रकों में लदे 146 मवेशी बरामद। चतरा जिले के सिमरिया थाना पुलिस ने सोमवार की रात बगरा मोड़ के समीप से छह ट्रक मवेशियों को पकड़ा है। मवेशियों की कुल संख्या 146 है। इसे अमानवीय ढंग से ट्रकों में लादकर तस्करी के उद्देश्य से ले जाया जा रहा था। पुलिस ने ट्रक चालकों को गिरफ्तार कर लिया है, जबकि जब्त मवेशियों को गोरक्षणी चतरा को सौंपने की कार्रवाई की जा रही है। ऑटो चालक ने किया युवती के अपहरण का प्रयास। राजधानी रांची में दुस्साहसिक वारदात की कोशिश हुई है। नगड़ी थाना क्षेत्र के रिंग रोड लाल गुटुआ ओवरब्रिज के पास एक युवती का ऑटो से दिन दहाड़े अपहरण का प्रयास किया गया। युवती चलते ऑटो से कूदकर अपनी जान बचाई। छात्रवृत्ति के करोड़ों रुपए छह महीने पहले निकाले। सरकार आर्थिक रूप से कमजोर छात्रों की मदद के लिए छात्रवृत्ति योजना चलाती है। बता दें, सरकारी सहयोग से गरीब मेधावी छात्र भी बेहतर शिक्षा लेने में सक्षम होते हैं। वहीं बोकारो से इसी छात्रवृत्ति योजना को लेकर चौंकाने वाली खबर सामने आई है। बताया जाता है कि जिला कल्याण विभाग ने छात्रवृत्ति के मद में आए फंड की निकासी तो कर ली है, लेकिन अभी तक छात्रों के खाते में उसे ट्रांसफर नहीं किया गया।
बता दें, जिला कल्याण विभाग ने मार्च में ही 2020-21 सत्र के लिए छात्रवृत्ति के मद में आए सात करोड़ रुपए से ज़्यादा का फंड निकाल लिया था। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए, साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना प्यारा सा फीडबैक अवश्य दें। Thank you.